नमस्कार दोस्तों मैं आपका मित्र वैद अविशेक कुमार वत्ष और आप देख रहे हैं अपना विश्वस ने चैनल अग्मिवेश वैदिक संसकार सेवा समिती तो दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हमने भारत में पाए जाने ले विभिन जातियों के इतिहास पर प्रकास जाला जब मैं जातियों का इतिहास प्रकासित कर रहा था और आपको वीडियो के मादम से बता रहा था तो मेरे कुद दोस्त कमेंट कर रहे थे कि मैं तोगड़ फोर कर रहा हूं नहीं मित्रों मैं आपको बताता हूं कि जातियों का इतिहास जानने के लिए हमें क् का इतिहास जानना को ज़रूरी होता है आज इस वीडियो में हम बात करेंगे और जानेंगे बर्मा कुद्मी पटेल समधाय के छत्रिय धर्म या छत्रिय वन्स से जुड़े होने का प्रमाग तो मित्रों मैं आपको कुछ बाते बताना चाहता हूं आप जानते होंगे शायद क कि एक बहुत ही फेमस कोट है कि if you want to destroy a nation you have to destroy his history यदि आप किसी राष्ट को समाप्त करना चाहते हैं तो उसके इतिहास को आप समाप्त कर दिजे the nation will be destroyed by itself इसके बाद वो राष्ट खुद ही समाप्त हो जाएगा तो दोस्तों आप सभी जानते हैं कि हमारे राष्ट के ऊपर आकरांस्ताओं का आँना जाना लगा रहा है और उन्होंने सिर्व सत प्रश्य च्छथ पहुचाई तो हमारे इतिहास दुनिया में कोई ऐसा राष्ट नहीं होगा मेरे ख्याल से जो अपने इतिहास में उन आकरांताओं का इतिहास परता है जिन्हों ने इस राष्ट पर हमला किया है जिन्हों ने इस राष्ट को लूटा है और जिन्हों ने इस राष्ट को तबाह किया है यह बहुत ही आश्चेर जनक बात है दोस्तों आप सब को यह जानना चाहिए और फिर मेरे कुछ मित जब मैं अपने इतिहास के ऊपर रिसर्च करके उसको प्रकासित करने की कोशिस करता हूँ तो मेरे ही कुछ मित जो सही तक है मैं उसको जब सामने लाता हूँ तो नीचे कमेंट बाक्स में लिखते हैं कि आप करनल टोड की रिपोर्ट देख लीजिए आप हिरा चंदानी की रिपोर्ट देख लीजिए मित्रों मैं मानता हूँ कि करनल टोड और हिरा चंदानी ने बहुत मेनत के बाद कुछ तक भारसरकार को उपलंद कराए लेकिन यहीं समझ जाना चाहिए कि भारत एक छोटा सा कोई प्रान्थ नहीं यह एक बहुत ही हुज कंट्री है बहुत ही बड़ा रास्टर है और यहाँ पर करनल टोड क्या घर घर गये थे वो पता करने कि कौन से इस्पिसीज है यहाँ पर मैं भी इसी भारत में रहा हूँ मेरे भी परिवार वाले रहे हैं आपके भी परिवार वाले रहें गये आप अपने बावा दादा से कुछिए कि क्या वो करनल टोड या हीरा चंदानी को जानते हैं तो यदि हर बेक किसे नहीं मिला गया और सिफ राजगना धरानों में जाकर उनके उपर रिसर्स कर लिया गया थेसर्स बना दी गई थवरी पेस कर दीगी तो क्या वो सकते हैं तो मित्रों आज हम आगे चर्चा को बढ़ाएंगे लेकिन इससे पहले यदि आप मेरे चनल पर नए हैं तो चनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करेंगा तो मित्रों मैं आपको बताता चलना हूँ कि जब करनल टोड और हीरा चन्दानी की रिपोर्ट लगाई गई या हीरा चन्दानी ने करनल टोड के रिपोर्ट में को सुधार किया उसके बाद भी तो सुधार की गुंजाईस बच जाती है तो क्या हम मानना शुरू करते हैं हम अपने सुर्णी ग्रंथों को जिनको दबाया गया चुपाया गया आप किसी तरह से उनको फिल्टर किया जा रहा है तो क्या हम वो कारहीँ बंद करते नहीं यही मैं बताना चाहता था और मैं आपको बताया कि किस प्रकाद जचिण भारत में कमा प्रजाती के लोग पाय जाते हैं और वो कूर्मी वर्मा छत्रिय से सम्मंदित हैं और मित्रों मैं आपको बताता चलू लखनव बारबंकी जोटी मैं आप ये इती रिसर्चस को फर्म होने दें रिसर्चस को कराए जाए तो आपको पता चलुएगा कि आवद कूर्मछत्रिय के नाम से लगनों बारबंकी में जितने भी पूर्मछत्रिय रहते हैं ये वही लोग हैं जिन्होंने पीछे इतिहास में सैनिक आस्रसस्त्रों के जिनके परिवार के लोग सेना में रहें, सैनिक रहें, बहादुरी का कारिके हैं, जब यहां पर आकरांता है तो मजबूरे में उनको खेती किसानी पसपालन में लगना पड़ा, जैसा कि आप सभी ज करते होंगे कि एक सोल्चर की ट्रेणिंग यह होती है, वो उसी हाथ भलाने की तरफ मदबूर नहीं करते हैं, जैसे अन्य लोग जो गुलामनों के टमें समय पर जाकर वहां पर चाटकारता कर रहे थे, उससे अच्छे तो यह लोग थे जिन्होंने स्वालंबी होना से विक होने चाहिए थे, लेकिन जो मित्र मुझे रोकने की कोशिस कर रहे हैं, उनको पता होना चे कि टीम अगनी वेस्ट लगातार हारतिय इतिहासिक परंपरा, यह उन पर रिसर्च करके जो आज के इस्तरमाल में समाज को जोड़ने का जो प्रयास हो सकता है, जो हर संभो प्रया होगा, वो किया जाएगा, तो इसी के साथ मैं बैद आप शिक्मार बात, आज आपसे विदा लेता हूँ, नमस्कार